पूरा वीडियो देखे दोस्तों अनतक तब आपको समझ में आएगा दोस्तों चलिए स्टार्ट करते दोस्तों यह पहला प्रशना है कि कंप्यूटर क्या है इसके मुख कैर का वरनन करें तो दोस्तों कंप्यूटर एक इलक्ट्रोनिक मशीन है और जिसमें अधिरिक आंक्ले इसको राडाटा बोला जाता है परियोग करने वाले द्वारा डाले जाते हैं वह इन आकड़ों को दिये गए निर्देश के अनुसार जिने प्रोग्राम कहा जाता है में कंट्रोल के अंदर प्रोसेस करता है परिनाम देता है तथा परिनामों को भविश्य में परियोग हेतु बंडारन जिसे श्ट परकार के आकड़ों को प्रोसेस कर सकता है अंकिक पतलब गनत्यत था तरकीत दोस्तों हर कंप्यूटर पांच मुख्य कार करता है और या आकार या किसी कंपनी का है उस पर आधिरित नहीं करता है इसके 5 पक का है ंपुट द्वारा दिये गए आकड़ों को श्वीकार करता है आकड़ों का बंडारन करता है पर्योग करने वाले की अविशक्ता अनुसार उन आकड़ों को बोड़े कर सकता है दोस्तों चोथा है कि और्पुट के रूप में परिनाम देता है पांचवाय कंप्यूटर के अंदर के सभी कार कंट्रॉल में रखता है में पूरी डीटेल आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों अगला प्रिशन अब Central नौह टो तो क्या समस्यां के लिए कि भंडारन मतलब होता है storage storage जो computer में storage छमता होती है उसको हम भंडारन बोलते हैं आकड़ों निर्दोयोष को हमेशा के लिए सुरक्षित करने रखने को भंडारन कहते हैं आकड़ों में तंत्र में डालना पड़ता है उनको store करना पड़ता है इसमें पहले processing शुरू हो आकड़े storage unit के बाद में जब अरशक हो processing के लिए store किये जाते हैं आकड़ों प्रोसेस करने के पाद परिनाम भी भविश्य में परियोग हेतु store किये जाते हैं जैसे हम हार्डिक्स जो रहता है computer में उसको बंडालन कहते हैं उसका क्या परियोग है उसको हम storage के लिए use किया जाता है दोस्तों यह आप देख सकते हैं पुरा दोस्तों अगला प्रशन है कि computer के विभीन परकार का वर्नन करें तो इसका अंसर यह होगा कि दोस्तों अपने आपने ब आपास्त आकार तथा कारे कुशलता एक दूसरे से विभीन विभीन होती है computer को उनके कारे के नियमों आकार तथा ब्रांड के अधार पर वर्गित किया जा सकता है कक्षा में अधीगम कारियों यह तू विभीन परकार के computer का वर्नन आपको मैं बता रहा हूं दोस्तों में चलिए दोस्तों computer चार तरह के होते हैं ऐस्तों मैंडी माइन फ्रेम कंप्फ़ुट्र होता है स्प्रा में होता है पहले micro computer odd bit micro processor chips से बनाए गए थे व्यक्तिकत computer PC की सबसे सामान ने applications इस वर्ग की है PC में कई input तथा output यंत्र होते हैं दोस्तों odd bit chips की संसोजित किस्म 16 bit तथा 22 bit chips है micro computer के उधारन आई वी राई PC तथा PC 80 है दोस्तों आप micro computer के बारे में जानगे आप जानते हैं mini computer के बारे तब दोस्तों mini computer के बारे में start करते हैं इनमें इन्हें एक समाई पर एक से अधिक उप्भोक्ता के परियोग करने के लिए बनाया गया है इसमें अधिक भंडारन की छमता होती है storage की छमता तथा अधिक गती से कार करते हैं mini computer बहुप योग ता तंत्र में परियोग किये जाते हैं जहां विभिन और एक ही समय पर कारिक कर सकते हैं इस परकार के computer समानने तोर पर किसी संस्था में भारी मात्रा में आकडों को प्रोसेस करने के लिए परियोग किये जाते हूं इनका परियोग local area network LAN लैंड जिसको बोलते हैं local area network में स्वन की तरह भी परियोग किया जाता है दोस्तों अब में फ्रेम कंप्यूटर के बारे में जानते हैं इस परकार के computer अक्सर मेमोरी में मीनी computer से अधीक बड़े होते हैं यह बहुत अधिक गति से कार करते हैं बहुत अधिक बड़ारन की छमता रखते हैं तता बहुत से उभुकताओं का कारिभार संभाल सकते हैं इसका उप्योग अक्सर केंद्रिय डाटा बेस के लिए बड़े संस्थाओं जैसे पैंक बीमा रक्षा तथा अन संस्थाओं के लिए किया जाता है दोस्तों तो अगला जानतें सूपर कंप्यूटर के बारे में दोस्तों दोस्तों यह जो सूपर कंप्यूटर यह सबसे तीस था सबसे बहुत महंगी मशीन होती है अन्य कंप्यूटरों के मुकाबले इस इनकी बहुत अधिक प्रोसेसिंग गती होती है इनकी मल्टी प्रोसेसिंग तकनीक भी होती है एक विधी जिनके द्वारा सूपर कंप्यूटर का निर्मान किया जाता है हुआ है सैक्लो माइक्रो प्रोसेसर को मिला कर सूपर कंप्यूटर का मुख उप्योग मौसम का हाल जानने वाई यो मेडिकल्स अनू साधन यमोट सेंसिंग, एर, क्राफ़, डिजाइन, तथा विध्यान और तक्निक ये अन क्छेत्रे मे October क कोशन के जाता है दोस्तो तो आपने जाना है चारो कंप्यूटर के बारे में दूस्तोत जो कि जा लिते दोस्तों जो समल ऑप्जेक्टिटिब कोशण है इसका पहला कोशन में गनित्यृत सक्रियाओं hacerlo क्या कहते हैं थे दोस्तों इसका अनसर डिवाइस द्वारा अंदर डालते हो तो यह पर्थिमिक इस्टोरेज इकाई में रखे जाते हैं आकड़ों यह निर्देशों की वस्तिविक प्रोसेसिंग गनित्य तार्किक इकाई इकाई द्वारा की जाती है एल्यू द्वारा की गए मुख्य किर्याएं हैं जमा घटा ग से एल्यू में इस्थानी रित कर दिये जाते हैं प्रोसेसिंग के बाद आगे की प्रोसेसिंग या इस्टोरिंग के लिए और पुट इस्टोरेज गाई को वापिस भे दिये जाते हैं दोस्तों एल्यू के बारे में आपने जाना दोस्तों एल्यू क्या होता है एल्यू में जो mathematics add subtraction multiplication जो होता है हमारी सिस्टम पर computer पर वो एल्यू के द्वारा किया जाता है दोस्तों आपने जाना के अगले और उप्जेक्टिप पर हम आते हैं दोस्तों अगला प्रश्न है कि एल्यू तदा सी यू को इखटे क्या कहते हैं तो इसको इखटे हम इसका अंसर होगा CPU अब मैं पताता हूं कि CPU क्यों होगा तो दोस्तों चलिए देखते हैं CPU CPU का full format Central processing unit computer तंत के एल्यू तदा सी यू को इखटे Central processing unit के नाम से जाना जाता है CPU का किसी भी computer तंतर का दिमाग कहा जाता है जो की सभी मुख के फैसले लेता तबी सभी परकार की गन्ना करता है तथा computer कार के सभी भागों को दिशा निर्देश देता है कारियों को किरिया वित करके तथा control करता है CPU Central processing unit एक ऐसा यंतर है जो की निर्देश की समझता था उनके अनुसार काम करता है दोस्तों तो दोस्तों आज मैंने आपको बहुत सारी question बताए अगर दोस्तों आपको अच्छा यह वीडियो लगा है तो वीडियो को like करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को subscribe कर दे मैं इन आई उस डी लिट के बारे में आपको बताता रहूंगा दोस्तों बस आज के लिए इतना ही thank you have a nice day bye bye subscribe my channel